हाल ही में पूर्वसी मोपी चोटाला के सीम खटर पर दिये बयान पर टिपणी करते हुए कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष शोकतवर ने कहा कि नेता चाहे कोई भी हो उसे अपनी मर्यादा में रहकर ही भाषा का प्रियोग करना चाहिए बता देएं कि करनाल के उजाट धरमशाला में कॉंग्रेस पार्टी की ओड़ से एक विशेश बैठक का आयोजन किया गया और जहां पहुंचे अशोकतवर ने ये बयान दिया वही बैठक में ये लोग सभाचरावों में हुई करारी हार के बारे में भी अशोकतवर ने कारकरताओं से फीडबैक लिया और हार के कारणों की समिक्ष्वा करी हम तो यही कहते हैं कि सब को मर्यादित बोलना चाहिए कोई भी नेता हो हम कई बार हम यह सोच करके कि यह बढ़िया चप जाएगा कल के ख़बारों में और कुछ भी सुर्कियों में आने के लिए कुछ भी बोल दे वह उस तरह का क्योंकि प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं और वह भी मुख्यमंत्री रहे जिन्होंने बोला है मुख्यमंत्रियों के दिमाग में कुछ अलग तरीके से चलना शुरू हो जाता है इसलिए हम दो उस बात से सहमत नहीं है और मैं समझता हूं कि हर वेक्ति को चाहे छोटे से छोटा कारे करता हो या बड़े से बड़ा उनको जनता की भावना का भी और जो एक दूसरे के प् है मर्यादित बाशा के रूपे ने